Namskar Dosto, आज मैं आपको बताऊंगा injection कैसे आपको लगाया जाता है, देने का तरीका क्या होता है। दोस्तों आपको मैं इस वीडियो में सब कुछ बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। अपने घर पर किसी भी व्यक्ति को आप लगा सकते हैं injection, थोड़ा सा भी आपको दर्द महसूस नहीं होगा। तो दोस्तों आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, नीचे लाल बटन में सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये Polybion vitamin B12 का injection है और ये मैं आपको देकर बताऊंगा, injection में लगा कर बताऊंगा injection कैसे आपको लगाया जाता है। दोस्तों ये Polybion vitamin B12 का injection आपको तंत्रिका तंत्र में दर्द हो, यदि आपको मांसपेशियों में दर्द हो, उसके बाद आपको दस्त आता हो, विटामिन बी बारह का कमी हो, गठिया का हो, तो ये मेडिसिन आपको दिया जाता है injection, यदि आपको खून का कमी हो। तो दोस्तों इस injection को कैसे दिया जाएगा मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों इसको देने के लिए आपको तेईस नंबर का नीडल होना चाहिए। दोस्तों तेईस नंबर से जितने आपको छोटा है मानी बाईस इक्कीस, उसके बाद ये नीडल बड़ा होते जाएगा, ठीक है। ये आपको नंबर पता है। तो दोस्तों आपको तेईस नंबर का नीडल लेना है। उसके बाद दोस्तों इस पर आपको लिखा हुआ है I am और आई वी, यानी आप मसल में भी दे सकते हैं और वेन में भी दे सकते हैं, यानी नस में भी आप इस injection को दे सकते हैं, यानी दोनों जो दोनों जगहों पर आप इस injection को लगा सकते हैं। दोस्तों लगाने के लिए आपको क्या करना है, इसमें से injection को तोड़ना है। दोस्तों कुछ डॉक्टर ऐसे होते हैं इस नेपुल को क्या करते हैं, कैंची से कुछ औजार से तोड़ते हैं। तो दोस्तों तोड़ते समय आपको कुछ कण इसके अंदर चल जाएगा तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा सही तरीके से कैसे तोड़ा जाता है। तो दोस्तों देखिए ध्यान से कैसे तोड़ा जाता है। इस वाले भाग को, ये नीचे वाले भाग को क्या करना है, यहाँ पर आपको रखना है, इस तरह से, इस तरह से रखना है, इसे ऐसे आपको रखना है, ठीक है। रखने के बाद इस तरह से आपको रखना है, ऐसे दो अंगुलियों से दबा लेना है और इसको क्या करना है, इसको घुमाना है। दोस्तों इसको इसे तिरछवाई रखना है, ठीक है, इस तरह से, ऐसे नहीं रखना है, ऐसे सोच नहीं रखना है, इस तरह से रखना है, ठीक है। इस तरह से रखने के बाद इसको दो बार ऐसे घुमाइएगा, ऐसे उल्टा ऐसे घुमाइएगा, ठीक है, उल्टा चाहे सीधा भी घुमा सकते हैं दोस्तों। ऐसे घुमाइएगा, इसमें निशान आया जाएगा, ठीक है, और निशान आएगा तो इसको क्या करना है, धीरे से ऐसे तोड़ देना है, टूट जाएगा दोस्तों, बहुत आराम से टूट जाएगा। आप वैसा गलती नहीं कीजिएगा, इसको कैंची से नहीं तोड़िएगा, कुछ औजार से आपको नहीं तोड़ना है। फिर से मैं आपको बता रहा हूँ कैसे तोड़ा जाएगा। आपको इस नेपुल को ऐसे रखना है, ठीक है, और इसको कस कर दबा कर ऐसे ऐसे रखना है, ऐसे ऐसे तिरछवाई, और इसको दो बार ऐसे घुमाइएगा दोस्तों, इसको दो बार ऐसे घुमाइएगा जिसमें निशान आ जाएगा और ये नेपुल टूट जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा ऐसे कीजिएगा हाथ से टूट जाएगा। तोड़ने के बाद दोस्तों इसमें से आपको नीडल निकालना है।
और इसमें आपको सिरिंज में दवा भरना है, ठीक है। दवा भरते इसको एक बार इस सिरिंज को चेक भी कर लीजिएगा कि सिरिंज सही है कि गलत है इसके, ठीक है। इसमें आपको दवा इस तरह से भरना है, यदि एक सौ पच्चीस एम जी निकाल देना है तो आपको वन एम एल, उससे ज़्यादा तो आपको दो एम एल, ठीक है। निकालने के बाद इतना injection निकाल लिए, ठीक है, वन पॉइंट फाइव नि, निकालने के बाद दोस्तों क्या करना है, आपको हवा इसमें से निकालना है, एयर, क्योंकि जब भी इसमें दवा भरिएगा भरिएगा तो इसमें हवा भर जाएगा, एयर आ जाएगा। तो एयर को हम इस तरह से निकालेंगे, इसे इसे ठोक ठोक के निकालेंगे। इस तरह से निकालने के बाद दोस्तों क्या करना है, आपको जिस जगह पर आपको देना है, यदि आपको आई भी लगाना है यानी नस में आपको लगाना है, तो जैसे कि मेरा यहाँ देखिए यहाँ पर नस है लेकिन दिखाई नहीं दे रहा, नस है दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन यहाँ कुछ नस है जो दिखाई आपको दे रहा है। नहीं दिखाई देगा तो आपको क्या करना है, हाथों को थोड़ा सा बांध लेना है और मुट्ठी बांध लेना है। हाथ को जैसे आप बांधिएगा तो इसकी जो खून का जो रुकावट है वो बंद हो जाएगा, थोड़ा बहुत बंद हो जाएगा, तो नस आपको खुद दिखाई देने लगेगा। आप देख सकते हैं मेरा नस आ गया, ठीक है, ये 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 नस आ गया। और मान लीजिए आपको यहाँ पर देना है तो आपको स्प्रिट आपको लगाना है, क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा कीटाणु जीवाणु है और आपको थोड़ा सा भी सिरिंज के सहारा अंदर चल जाएंगे तो बहुत ज़्यादा आपको नुकसान पहुँचा सकते हैं। दोस्तों एक तो रोग आपको ठीक नहीं होगा, दूसरा रोग आपको होने लगेगा। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा कीटाणु जीवाणु रहते हैं, यहाँ पर आपको स्प्रिट से साफ़ करना है। कैसे साफ़ करना है, ढक्कन खोलना है, इसमें से थोड़ा सा रुई लेना है। ये आपको किसी भी मेडिकल शॉप पे आपको मिल जाएगा, पाँच रुपये का ये रुई आता है, ठीक है। स्प्रिट का जो दाम है आपको दस रुपये में आपको मिल जाएगा, किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों एजेंसी में आपको जाना है, मेडिकल स्टोर जहाँ एजेंसी हो। इसके बाद इसमें आपको ले लेना है स्प्रिट। जब भी आपको injection देना है, जिस जगह पर आपको injection देना है तो आपको स्प्रिट आपको लगाना है। देखिए इस हो गया, चाहे आप I am लगाइए चाहे आई वी. तो दोस्तों मैं इस वीडियो में बस आपको प्रैक्टिस प्रैक्टिकल करा रहा हूँ, लेकिन आपको मैं injection दूंगा नहीं क्योंकि मेरे पास कोई पेशेंट नहीं है। दोस्तों अगला मैं इस वीडियो में बनाऊंगा, उसमें आपको injection देकर बताऊंगा injection कैसे दिया जाता है, ठीक है। तो दवा भरने के बाद दोस्तों इसमें क्या करना है आपको, दवा भरने के बाद यहाँ नस में देना है, यहाँ नस है, ये नस है, यहाँ पे आपको साफ करना है, अच्छा इस तरह से, ठीक है, कि यहाँ के जो जीवाणु कीटाणु बैक्टीरिया है यहाँ से ख़त्म हो जाए। साफ करने के बाद दोस्तों इसके कैप को हटाना है। कैप को हटाने के बाद ध्यान से देखिएगा, इसका जो चोख वाला भाग है, देखिए आपको ध्यान से दिखा रहे हैं, इसके जो चोख वाला जो भाग है उसको नीचे रखना है। जैसे यहाँ injection देना है, injection तो उसको नीचे रखना है, ऐसे सोच हाथ रख के उसको नीचे आपको रखना है। और इसका जो सिरिंज रखने का जो तरीका है वो आपको 45 का कोण होना चाहिए, ठीक है। 45 का कोण पर रखना है और इसको नीचे वाले भाग में आपको धसाना है, ठीक है, इसे धसाना है। धसाने के बाद दोस्तों थोड़ा सा पेशेंट क्या होगा, चिल्लाएगा, ठीक है, आंख बंद करेगा, लेकिन उस पर आपको दिखाना नहीं है, उस पर आपको ताकना नहीं है, पेशेंट पे आपको नहीं ताकना है कि पेशेंट कुछ भी करे, चिल्लाए चाहे चिखाए, आपको बस अपना ध्यान होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको इसमें थोड़ा सा आपको धसाना है, थोड़ा सा धसेगा तो वो चिल्लाएगा, जैसे ही थोड़ा सा धसेगा उसके बाद जब धस जाएगा तो उसके बाद उसको दर्द नहीं होगा, एक भी परसेंट दर्द नहीं होगा। दोस्तों इसको आधा तक आपको लगाना है, ठीक है, या जितना अंदर जाएगा उतना दर्द कम होगा, आधा आपको लगाना है। उसके बाद दोस्तों लगाने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, पीछे की तरफ खींचना है, ठीक है, इसको पीछे की तरफ खींचना है। खींचने का मतलब ये है कि हमें पता करना है कि नस में गया है कि नहीं। जब नस में जाएगा तो इसमें ब्लड आएगा, ब्लड आएगा तो आपको पता चल जाएगा कि जो हमारा injection है, नीडल है, वो आपको नस में है। नस में जाएगा तो आपको ब्लड आएगा, ब्लड आ जाएगा तो उसके बाद आपको पीछे की तरफ खींचिएगा तभी आपको ब्लड आएगा। पीछे की तरफ खींचिएगा इसमें ब्लड आ जाएगा, तब उसके बाद आपको आस्ते आस्ते, मैं बता रहा हूँ कैसे देना है, आस्ते आस्ते, बहुत आस्ते आस्ते, बहुत स्लो मोशन में आपको देना है, ठीक है, इस तरह से बहुत स्लो में इस तरह से आपको दे देना है। उसके बाद जैसे ही दे दीजिएगा तो उसके बाद आपको हटाना है। हटाने के बाद जो स्प्रिट में जो भिजाए हैं, स्प्रिट, जैसे स्प्रिट यहाँ फिर वहाँ पर ऐसे रख देना है, ठीक है, यहाँ पर ऐसे लगाना है। दोस्तों इस तरह से आप injection को दे सकते हैं बहुत तरीके, बहुत सही तरीके से। यही तरीका है लगाने का। जब भी आपको आईवी लगाना है तो injection को पीछे की तरफ थोड़ा सा खींचना है, इसे पीछे की तरफ खींचना है, ठीक है, पीछे की तरफ खींचिएगा उसमें ब्लड आ जाएगा इसमें, तभी आपको injection लगाना है। जब आपको ब्लड नहीं आएगा तो उसको निकालना है, यानी इसका मतलब ये है कि हमारा injection जो है नस में नहीं गया है, फिर से हम लगाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों आप बहुत ही इजी तरीका है injection लगाने का, बहुत अच्छे तरीके से आप लगा सकते हैं। अपने घरों में कभी भी इमरजेंसी हो आप लगा सकते हैं। दोस्तों आपको अच्छा से समझ में नहीं आया तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, उसमें अपने, अपने खुद अपने हाथों में लगा कर injection दिखाऊंगा किस तरह से लगाते हैं, ठीक है। आप उसको वीडियो, उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नीचे लाल बटन में सब्सक्राइब का बटन है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उस वीडियो को देखने के बाद आपको बहुत ही कंफर्म हो जाएगा, आप किसी भी व्यक्ति को आप injection देना चाहते हैं आप दे सकते हैं।
दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।